टाइगर श्रॉप हे इन दिनों अपनी आगामी फिल्म बागीदो के प्रमोशन में काफी व्यस्थ चल रहे हैं हाल ही में उनकी इस फिल्म का ट्रेलर जारी किया गया है जिसे दर्शकों के बीच काफी पसंद भी किया जा रहा है बता दें की फिल्म में टाइगर के साथ उनकी कथित गरल प्रेंद दिशा बॉलिवुड अभिनेता टाइगर श्रॉप हे इन दिनों अपनी आगामी फिल्म बागीदो के प्रमोशन में काफी व्यस्थ चल रहे हैं हाल ही में उनकी इस फिल्म का ट्रेलर जारी किया गया है जिसे दर्शकों के बीच काफी पसंद भी किया जा रहा है बता दें की फिल्म में टाइगर के साथ उनकी कथित गरल प्रेंद दिशा पटानी भी मुख्य किरदार निभाती हुई दिखाई दे रही है दिशा के फिल्मी सफर को लेकर टाइगर का कहना है कि उनके उपर इंडिस्ट्री के एक बेहतरीन शक्स का हाथ है बागी दो के ट्रेलर लॉंच के मखे पर टाइगर ने साजिद नाडियार्ड वाला की सराहना करते हुए कहा कि वेहिकलाकारों को काम करने की स्वतंतरता देते हैं टाइगर ने कहा मैं उनकी छत्र छाया में काफी खुश हूँ वह मेरा मार्क दर्शन करते हैं टाइगर ने कहा जहां तक दिशा की बात की जाए तो उनके सिर पर इंडिस्ट्री के एक सबसे अच्छे शक्स का हाथ है साजिद सर ने स्क्रिप्ट और निर्देशा के माध्यम से हमें पूरी स्वतंतरता दी है और जिस तरह सिर दिशा ने फिल्म में अभिने किया है वे हद भुत है हम खुश नसीब है कि हमारे सिर पर ऐसे गुरुवार का हाथ है गौर तलब है कि बागी दो वर्ष 2016 में आई फिल्म बागी की सीक्वल है इस फिल्म में टाइगर और साजिद तीसरी बार साथ काम कर रहे हैं उनकी यह फिल्म 30 मार्च 2018 को सिनेमा घरों में रिलीज होगी